नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है shiksha Culture में। आज हम राष्ट्रपिता महात्मा गांधी का जीवन परिचय इस वीडियो में देखने वाले हैं। गांधी जी का वास्तविक नाम मोहनदास करमचंद गांधी था। गांधी जी का जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को गुजरात के शहर पोरबंदर में हुआ था। इनके पिता का नाम करमचंद गांधी और माता का नाम पुतलीबाई था। गांधी जी के पिता ब्रिटिश राज्य के समय काठियावाड़ की एक छोटी सी रियासत पोरबंदर के दीवान थे। माता पुतलीबाई एक धार्मिक प्रवृत्ति की महिला थीं। गांधी जी का विवाह अठारह सौ तिरासी में तेरह साल की उम्र में कस्तूरबा गांधी से हुआ था। गांधी जी ने अपनी मिडिल स्कूल की शिक्षा पोरबंदर में, हाई स्कूल की शिक्षा राजकोट में। शैक्षणिक स्तर पर मोहनदास एक औसत छात्र थे। सन अठारह सौ सतासी में उन्होंने मैट्रिक की परीक्षा अहमदाबाद से उत्तीर्ण की। मोहनदास और कस्तूरबा की चार संतान हुई, हीरालाल गांधी, मणिलाल गांधी, रामदास गांधी और देवदास गांधी। वर्ष अठारह सौ अठासी में मोहनदास यूनिवर्सिटी कॉलेज लंदन में कानून की पढ़ाई करने और बैरिस्टर बनने के लिए इंग्लैंड चले गए। जून अठारह सौ इक्यानवे में गांधी भारत लौटे और वहां जाकर उन्होंने अपनी मां की मौत के बारे में पता चला। उन्होंने बॉम्बे में वकालत शुरू की, पर उन्हें कोई खास सफलता नहीं मिली। इसके बाद वे राजकोट चले गए, जहां उन्होंने ज़रूरतमंदों के लिए मुकदमे की अर्जियां लिखने का कार्य शुरू कर दिया, परंतु कुछ समय बाद उन्हें यह काम भी छोड़ना पड़ा। गांधी जी दक्षिण अफ्रीका में अठारह सौ तिरानवे से उन्नीस सौ चौदह तक रहे। गांधी 24 साल की उम्र में दक्षिण अफ्रीका पहुंचे। वह प्रिटोरिया स्थित कुछ भारतीय व्यापारियों के न्यायिक सलाहकार के तौर पर वहां गए थे। उन्होंने अपने जीवन के 21 साल दक्षिण अफ्रीका में बिताए, जहां उनके राजनीतिक विचार और नेतृत्व कौशल का विकास हुआ। दक्षिण अफ्रीका में उनको गंभीर नस्ली भेदभाव का सामना भी करना पड़ा। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम का संघर्ष। गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से भारत वापस लौट आए। इस समय तक गांधी जी एक राष्ट्रवादी नेता और संयोजक के रूप में प्रतिष्ठित हो चुके थे। वह उदारवादी कांग्रेस नेता गोपाल कृष्ण गोखले के कहने पर भारत आए थे। गांधी जी अपना राजनीतिक गुरु गोपाल कृष्ण गोखले को मानते थे। भारत की स्वतंत्रता के लिए गांधी जी द्वारा चलाए गए आंदोलन पर हम प्रकाश डालने वाले हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं चंपारण आंदोलन। बिहार के चंपारण जिले में सन 1917-18 में महात्मा गांधी के नेतृत्व में भारत में किया गया यह पहला सत्याग्रह था। इसे चंपारण सत्याग्रह के नाम से जाना जाता है। उस समय अंग्रेजों और उनके जमींदारों द्वारा हजारों भूमिहीन मजदूर एवं गरीब किसानों को खाद्यान्न के बजाय नील एवं अन्य नकदी फसलों की खेती करने के लिए मजबूर किया जा रहा था। गांधी जी ने उस समय जमींदारों के खिलाफ विरोध प्रदर्शन और हड़तालों का नेतृत्व किया।
तब उनके समर्थन में हजारों की संख्या में किसान एकत्रित हो गए थे। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं असहयोग आंदोलन। रॉलेट सत्याग्रह की सफलता के बाद 1 अगस्त 1920 महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन की शुरुआत की, जिसे इंग्लिश ने लोगों से आग्रह किया कि वे भारतीय उपनिवेशवाद को ख़त्म करना चाहते हैं, वे स्कूलों, कॉलेजों और न्यायालय न जाएं और न ही कर चुकाएं। यह एक तरह से अंग्रेजों के खिलाफ भारतीयों की असहयोग की शुरुआत थी। तब गांधी जी ने कहा था, यदि असहयोग का ठीक ढंग से पालन किया जाए तो भारत एक वर्ष के भीतर स्वराज प्राप्त कर लेगा, अर्थात भारत आज़ादी प्राप्त कर लेगा। गांधी जी के इस आंदोलन ने अंग्रेजी साम्राज्य को हिलाकर रख दिया। नमक सत्याग्रह महात्मा गांधी द्वारा चलाए गए प्रमुख आंदोलन में से एक था। इसे डांडी मार्च के नाम से भी जाना जाता है। नमक पर ब्रिटिश राज्य के एकाधिकार के खिलाफ 12 मार्च 1930 में बापू ने अहमदाबाद के पास स्थित साबरमती आश्रम से डांडी गांव तक 24 दिन का पैदल मार्च निकाला था। उस दौर में अंग्रेजों ने चाय, कपड़ा, यहाँ तक कि नमक जैसी चीज़ों पर अपना एकाधिकार स्थापित कर रखा था। उस समय बापू ने डांडी में नमक बनाकर अंग्रेजी कानून को तोड़ा था। दलित आंदोलन पूना समझौता के बाद गांधी जी ने खुद को पूरी तरह से हरिजनों की सेवा में समर्पित कर दिया। जेल से छूटने के बाद उन्होंने 1932 में अखिल भारतीय छुआछूत विरोधी लीग की स्थापना की। साथ ही 8 मई 1933 से छुआछूत विरोधी आंदोलन की शुरुआत की। उन्होंने हरिजन नामक साप्ताहिक पत्र का प्रकाशन किया। हरिजन आंदोलन में मदद के लिए गांधी जी ने 21 दिन का उपवास भी किया था। भारत छोड़ो आंदोलन। भारत छोड़ो आंदोलन द्वितीय विश्व युद्ध यानी वर्ल्ड वॉर सेकंड के समय 9 अगस्त 1942 को आरंभ किया गया था। क्रिप्स मिशन की विफलता के बाद बापू ने ब्रिटिश शासन के खिलाफ अपना तीसरा बड़ा आंदोलन छेड़ने का फैसला किया। 8 अगस्त 1942 की शाम को बम्बई के अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के बम्बई सत्र में अंग्रेज भारत छोड़ो का नारा दिया। हालांकि गांधी जी को तत्काल गिरफ्तार कर लिया गया था। महात्मा गांधी जी का सामाजिक जीवन। महात्मा गांधी एक महान लीडर तो थे ही, परंतु अपने सामाजिक जीवन में भी वे सादा जीवन, उच्च विचार को मानने वाले व्यक्ति भी थे। उनके इसी स्वभाव के कारण उन्हें लोग महात्मा कहकर संबोधित किया करते थे। गांधी जी प्रजातंत्र के बड़े ही समर्थक थे। उनके दो हथियार थे, सत्य और अहिंसा। इन्हीं हथियारों के बल पर उन्होंने भारत को अंग्रेजों से आज़ाद कराया। गांधी जी का व्यक्तित्व कुछ ऐसा ही था कि उनसे मिलने पर हर कोई उनसे बहुत प्रभावित हुआ करता था। गांधी जी की मृत्यु 30 जनवरी सन 1948 को नाथूराम गोडसे द्वारा गोली मारकर महात्मा गांधी की हत्या कर दी गई थी। उन्हें तीन गोलियां मारी गई थीं। उनके मुंह से निकले अंतिम शब्द हे राम थे। उनकी मृत्यु के बाद दिल्ली में राजघाट पर उनकी समाधि स्थल बनाया गया है।